और टाइम टेबल मैं बोलूंगा बनाओ, और टाइम टेबल हर दो दिन के बाद बनाओ। का जो corporate accounts है, ध्यान से समझना, आपके एग्जाम कब है आपको पता है या नहीं पता? और वो date sheet final date sheet नहीं है, वो क्या है, टेंटेटिव डेट शीट। अभी जो मैं सारी बातें बताऊंगा ये एनईपी और सीबीसीएस दोनों बच्चों के लिए होगा। जो चैप्टर अलग होगा मैं अलग से बता दूंगा, ठीक है ना। एनईपी और सीबीसीएस के दोनों के लिए होगा, जो चैप्टर अलग होगा मैं अलग से बता दूंगा। सबसे पहले तो मैं हर बार की तरीके से, काफी बच्चे क्या करते हैं, टोटली डिपेंड होते हैं सर sol की बुक पे। तो मैं अगर sol की बुक लूं तो एसएल, sol की बुक में आपके यूनिट वाइज गिवन है, यूनिट वाइज। मैं आपको ये भी बता के चलूंगा कि सर हमें पहले कौन सा टॉपिक करना चाहिए और पहले किस तरीके से लेके चलना है। मैं सारे चैप्टर लिख देता हूं इसमें, और चैप्टर के थोड़े से शॉर्ट फॉर्म यूज करूंगा, पूरा मैं बोलता जाऊंगा, आपको पता होना चाहिए क्योंकि इतना टाइम हो गया, अब आपको याद हो जाएगा जो बच्चा पढ़ रहा होगा। That is share capital, number दो चैप्टर है हमारा बोनस, नंबर तीन चैप्टर है हमारा बायबैक, नंबर चार चैप्टर है हमारा redemption of preference share, number पांच चैप्टर है हमारा इश्यू ऑफ डिबेंचर, नंबर छह चैप्टर है हमारा रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर, नंबर सात चैप्टर है हमारा इसॉप, नंबर आठ चैप्टर है हमारा अंडरराइटर। ये सारे के सारे चैप्टर्स तो हैं ही हैं। अब इसके अंदर जो एनईपी के अंदर एक और चैप्टर आ जाता है वो आ जाता है लिक्विडेशन। सॉरी मैंने एनईपी बोल दिया, ये सीबीसीएस और ये भी है ऑनर्स में, ठीक है ना। लिक्विडेशन ये भी ऑनर्स में छोटा सा चैप्टर है, इतना पूछा अभी तक तो पूछा नहीं गया है, मे भी हो सकता है कि पूछा जाए। और अंडरराइटर वाला पार्ट जो सीबीसीएस में नहीं है, ठीक है, अंडरराइटर वाला पार्ट सीबीसीएस वाले के बच्चों को नहीं करना, इससे ऊपर तो सारा कॉमन है। सबसे मेन हमारे ये चैप्टर हो गए यूनिट में, और सबसे बड़ी टेंशन यही वाला चैप्टर, यही यूनिट है हमारा सबसे बड़ा सरदर्द है एक तरीके से मैं कहूं कि भैया इसको कैसे खत्म किया जाए। तो अब बच्चा ये कहता है कि सर इस यूनिट को अगर अब हम करने बैठे हैं, जैसे कि हमारा एग्जाम क्या है, डेट आज हो गया मान लो ग्यारह, और आप मान के चलो, मैं मान लेता हूं कि 20 मई को पेपर है, एक पल को मान लेते हैं, तो सर 20 दिन यहाँ पे बचे और 20 दिन पेपर मान लो तो 20 दिन यहाँ बचे, तो मैक्सिमम 40 दिन है, लेकिन डेट शीट का कुछ पता नहीं, और 40 दिन सब कुछ काट पीट के ध्यान से देख के तो मैं 35 दिन मान लेता हूं इसको। 4-5 दिन आपके वैसे भी खराब होने ही होने हैं, ठीक है। अगर आपका एग्जाम मान लो पहला कॉर्पोरेट का नहीं है तो जरूरी नहीं है कि आप अगर 21 तारीख को पेपर है तो 20 तक कॉर्पोरेट पढ़ोगे, तब तो आप 15 को ही छोड़ दोगे कि बाकी पेपर की तैयारी करेंगे। तो आपके पास 30 से 35 दिन है एग्जैक्ट क्लियर डेज। तो सर सबसे पहले बच्चों को ये वाला पॉइंट करना चाहिए। अब यहाँ पे कुछ बच्चे साइंस वाले भी होंगे, कुछ बच्चे आर्ट्स वाले भी होंगे, कुछ बच्चे कॉमर्स, उसको ये करना पड़ेगा। जो बच्चे कॉमर्स वाले हैं जिनका ट्वेल्थ में बहुत अच्छे से ये वाला पार्ट स्ट्रांग है, उन बच्चों को क्या करना चाहिए, ये वाला पार्ट तो कर ही लेना चाहिए। और इस वाले पार्ट के अंदर जो है, अगर जिसके पास साइंस, साइंस था बैकग्राउंड, उसको तो पहले ट्वेल्थ का बेसिस के हिसाब से, ट्वेल्थ के अंदर ना काफी सारे बच्चों के मन में एक कंफ्यूजन रहता है कि सर हमारे पास ट्वेल्थ में कॉमर्स नहीं था तो क्या हम पूरा ट्वेल्थ पढ़े? नहीं, ट्वेल्थ के अंदर सिर्फ शेयर कैपिटल वाला चैप्टर, पूरा नहीं पढ़ने की कोई जरूरत नहीं, सिर्फ शेयर कैपिटल वाला। इसके बाद इसको करने में कितना टाइम लगेगा सर? अब देखो ज्यादा समय नहीं बचा, पहले होता तो मैं बोलता 20 दिन में खत्म करो, इसको आपको 5 दिन मैक्सिमम से मैक्सिमम लेके खत्म करना, बहुत मैक्सिमम। और इसमें जितना अच्छे से टाइम स्पेंड कर सकते हो कर लो, क्योंकि आने वाले जो चैप्टर है वो बहुत जल्दी खत्म हो सकते हैं अगर ये वाला आपका अच्छे से हो जाता है तो। सर मेरे पास आर्ट्स था ट्वेल्थ में, मुझे बहुत दिक्कत हो रही है। ऑब्वियस बात है होनी, तो उसके लिए ट्वेल्थ वाला है। और मैं ऐसा करूंगा, इसका एक मैं अलग से हाईलाइट करके एक फोल्डर डलवाने जा रहा हूं, मैं अलग से हाईलाइट करके एक फोल्डर डलवा रहा हूं ट्वेल्थ वाले का, और बहुत मिनिमाइज वीडियोस और बहुत सिस्टमेटिक तरीके से मैं करवाने की कोशिश करूंगा। इसके बाद बोनस शेयर, इसके बाद बाय बैक, सर ये दोनों एक दिन में खत्म करो। अब आपको थोड़ा सा लगेगा भी सर कि कैसे, how is this possible कि हम एक दिन में खत्म हो सकता है। जिन बच्चों ने बोनस करा है तो उसको पता है कि दो ही तो एंट्री है, एक पार्टली पेड अप को बोनस बनाना है, एक फुल्ली पेड अप जो रहता है उसको बोनस देना है, एंट्री सिंपल सी है। और बाय बैक में भी कोई ज्यादा ऐसे खास एंट्री नहीं था, बस बाय बैक बैंक अकाउंट और प्रेफरेंस शेयर के जैसा ही है वो सारा का सारा। इसके बाद सर प्रेफरेंस शेयर कैपिटल को आप हाँ एक दिन में नहीं कर सकते, इसे दो दिन में निपटाओ। Issue of debenture, redemption of debenture, इस दोनों को दो दिन में निपटाना पड़ेगा। देखो अब आपका समय वो नहीं है कि आप आराम करो, क्योंकि अब ये समय आ गया आपका पता भी नहीं चलेगा, do and die वाली सिचुएशन है, और धीरे धीरे टाइम निकलता जाएगा और निकलता जाएगा और आपका जो पेशेंस है वो खोते जाओगे, यानी आपके ऊपर एक दबाव बनता जाएगा, टेंशन बढ़ता जाएगा, अरे ये है, ये भी नहीं हुआ, ये भी नहीं हुआ, इतना सारा नहीं हुआ। इसके बाद ईसॉप और अंडरराइटर, इसको मैं करा दूंगा, इसकी टेंशन मत लो, इसको छोड़ दो अभी।
ये मैं कराऊंगा। मैं अपने हिसाब से मैं कुछ प्लान कर रहा हूं कि इस हिसाब से करा दूं कि फटाफट से खत्म हो जाए। ईसॉप एक दिन में मैं करा दूंगा, अंडरराइटर एक दिन करा दूंगा, आ, जैसे भी होगा मैं उस तरीके से करा दूंगा, ठीक है। बहुत सारे बच्चे यूट्यूब पे भी देख रहे देखेंगे ये, तो उनके लिए भी ये बिल्कुल सेम मैं बता देता हूँ, मैं प्लान डाल देता हूँ स्टडी प्लान, ताकि बच्चे कर पाए अच्छे से। अब आ जाते हैं सर यूनिट नंबर टू की बात करते हैं। इसके अंदर सीबीसीएस का भी ध्यान रखना। Unit number two, unit number two के अंदर चैप्टर नंबर टेन बन जाता है हमारा, that is final account. Chapter number eleven बन जाता है, that is cash flow statement. और चैप्टर नंबर ट्वेल्व बन जाता है, दैट इज हमारा रेशियो। हालांकि सीबीसीएस वालों में ये यूनिट को दो यूनिट में डिवाइड है। सीबीसीएस का जिनका है उसका यूनिट नंबर टू में सिर्फ कैश फ्लो रखा है और और थ्री के अंदर सिर्फ फाइनल अकाउंट, ऐसे करके डिवाइड है। तो उन सीबीसीएस मतलब पुराने सिलेबस वालों के लिए तो दो यूनिट के बराबर है और नए सिलेबस वालों के लिए ये एक ही यूनिट है। और इसके अंदर ये वाला सिर्फ एनईपी वालों के पास है, मैं लिख रहा हूं ये एनईपी के, एनईपी के पास देखो तीनों है और ये सिर्फ एनईपी के पास है, और ये दोनों किसके पास है, एनईपी के पास भी है और ये सिर्फ सीबीसीएस के पास है। यानी सीबीसीएस वाले बच्चे जो पुराने सिलेबस वाले बच्चे हैं, जो ईआर वाले बच्चे हैं, सिर्फ वो यही दो चैप्टर करें, रेशो ना करें। इसके साथ साथ यहाँ पे कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स आ जाते हैं जो कि इंपॉर्टेंट है। A S twenty, that is A S twenty, accounting standard twenty. एक और एएस है जो कि आ जाता है एग्जाम में, आ, तो इसमें सबसे पहले तो ए एस ट्वेंटी के ऊपर काफी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ईपीएस नाम है, अर्निंग पर शेयर के नाम से। यूनिट टू हो गया। सर इसको खत्म करने में कितना टाइम लगेगा? फाइनल अकाउंट देखो मैं लाइव में ले रहा हूं तो इसको लाइव में लेके चलो। कैश फ्लो स्टेटमेंट पूरा अच्छे से वैसे रिकॉर्डेड है और उसको मैं आज और भी अच्छे से उसको सिस्टमेटिक कर दूंगा कैश फ्लो को। और उसके अंदर आपको, क्योंकि जो ट्वेल्थ में किया है जस्ट ट्वेल्थ का पार्ट और उससे थोड़ा एडवांस है, इसको आप दो से तीन दिन में कोशिश करो कि खत्म कर लें। आज आपको सिस्टमेटिक होके मिल जाएगा। और जो आपका रेशियो है, रेशियो को आप दो दिन लो, और दो दिन का मतलब ऐसा बिल्कुल भी मत समझना कि पूरा दो दिन इसी में लगे, और भी सब्जेक्ट है भाई आपके पास। अगर आपने तीस दिन इसी में लगा दिए पूरे तो बाकी सब्जेक्ट तो डब्बा गोल हो गया फिर तो। दो दिन का मतलब है तीन चार पांच घंटे जितना दे सकते हैं। और पढ़ने का बहुत बच्चे पूछते हैं सर मुझे ये समझ में नहीं आता कितने घंटे पढ़ना चाहिए। देखो जब तक आपका मन लग रहा है, एक तो मन के अंदर सबसे पहले तो ये सोच लो कि पढ़ना है।
उसका जब पढ़ने बैठो, जब तक आप थक नहीं जाते तब तक आप पढ़ते रहो। काफी बच्चों का नाइट में आउटपुट अच्छा निकलता है, काफी बच्चों का मॉर्निंग में आउटपुट अच्छा निकलता है, काफी बच्चों का इवनिंग में आउटपुट अच्छा निकलता है, काफी बच्चों का दोपहर में आउटपुट अच्छा निकलता है। तो हर किसी का अपना अपना सिनेरियो है। ऐसा नहीं कि भाई सुबह आपको छह बजे उठ के ही पढ़ना है तो बहुत अच्छा रहेगा, और ऐसा भी नहीं है कि रात में पढ़ो शांति से तो बहुत अच्छा रहेगा। आप खुद को इवेल्युएट करो पूरे दिन, दो तीन दिन ऐसे देखो, एक दिन आप रात में पढ़ के देखो, कहीं आपको पढ़ते पढ़ते नींद तो नहीं आ गई और आपका उतना चैप्टर टारगेट पूरा नहीं हुआ, तो समझ जाओ अगर आपका सारा टारगेट पूरा कर लिया और नींद भी नहीं आई और तसल्ली से आपका हो भी गया, तो समझ जाओ आपका नाइट में आउटपुट है। एक दिन अर्ली मॉर्निंग उठ के देख लो, अर्ली मॉर्निंग उठ के देखा आपने और देखा कि कोई डिस्टर्बेंस नहीं है और सुबह कोई थकावट और कुछ भी नहीं है और आपने बहुत अच्छे से पढ़ा, तो वो आपका अर्ली मॉर्निंग का अच्छा हो गया। और टाइम टेबल मैं बोलूँगा बनाओ, और टाइम टेबल हर दो दिन के बाद बनाओ, हर दो दिन बाद टाइम टेबल चेंज हो जाता है आपका, तो उसी के हिसाब से आपको टाइम टेबल बनाना है और हर दो दिन। और ये bcom प्रोग्राम का बच्चा हो, ऑनर्स का बच्चा हो, सभी के लिए, ऐसा नहीं सोचना कि ऑनर्स वालों के लिए सर अलग से बताने वाले हैं, सबके लिए मैं कॉमन और उसी के अकॉर्डिंग मैं लेके चल रहा हूँ, ठीक है। अगर दिन काउंट करें तो पाँच छः दो आठ दो दस, और फाइनल अकाउंट तो चलो मैं करा रहा हूँ दस और दो से तीन दिन, दस पाँच पंद्रह दिन तो हमारे यहीं पे निकल गए, इंक्लूडिंग एएस को करोगे तो पंद्रह दिन। अब पंद्रह दिन बचे हैं और सिलेबस का पहाड़ बचा हुआ है। Unit number three, unit number जो मैं थ्री लिख रहा हूं ये सिर्फ सीबीसीएस वालों के लिए, एनईपी वालों के लिए नहीं है ये यूनिट, ये सिर्फ सीबीसीएस वालों के लिए। क्या है सर? एक वैल्यूएशन ऑफ गुडविल, और क्या है सर? वैल्यू एडिट, और क्या है sir? Financial valuation of equity share, valuation of share. Sir सबसे जो इंपॉर्टेंट यूनिट होता है ये एनईपी के अंदर है, सिर्फ जो सबसे इंपॉर्टेंट यूनिट है यही है। इंपॉर्टेंट इसलिए नहीं कहूंगा कि इसके अंदर चैप्टर बहुत टफ टफ है, मैं इसलिए कहूंगा नंबर के पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे बड़ा यूनिट ये, ये आपका 25 नंबर का लगभग लगभग का पूछा जाएगा ये, ठीक है ना। परसेंटेज वाइज देखा जाए तो सबसे जो ज्यादा नंबर के क्वेश्चंस बनते हैं वो यहां से बनते हैं। और अगर हम टफनेस के वाइज देखा जाए तो बहुत आसान है। वैल्यूएशन ऑफ गुडविल वही सारा का सारा ट्वेल्थ वाला है, बस थोड़ा सा पोर्शन आगे चेंज होना है। जो आपने गुडविल में सुपर प्रॉफिट मेथड और कैपिटलाइजेशन मेथड देखा, यहाँ कैपिटलाइजेशन मेथड पे ज्यादा जोर दिया गया है। सर इसके अंदर अगर आप पढ़ते हो, आपको सारी क्लासेस है तो एक दिन में, इसके अंदर आप पढ़ते हो तो सर ये मान के चलो एक दिन में ये भी हो जाएगा, और इसके अंदर आपको एक दिन में हो जाएगा।
हाँ, इसके अंदर मैं आप सभी बच्चों को बोलना चाहूंगा कि वैल्यूएशन ऑफ शेयर्स अभी करना है तो अभी कर लो, नहीं तो एक बाद में चैप्टर होगा, उसके बाद करोगे तो और ज्यादा आपके लिए आसान हो जाएगा। और ये मैं जो डेज लिख रहा हूं आपके सामने, ये तभी आपके लिए पॉसिबल है जब आपको एक सिस्टमेटिक तरीके से पूरी की पूरी वीडियोस मिल जाएं और सिस्टमेटिक तरीके से आपके पास सारा स्टडी मटेरियल अवेलेबल हो। बहुत सारे बच्चे ऐसे रहते हैं, जैसे कि मान लेते हैं यूट्यूब पे कोई वीडियो वहां पड़ी है, कोई वीडियो वहां से देख रहे हैं, कोई वीडियो ऐसे कर रहे हैं, तो ये सारा का सारा आपका जो डिसिप्लिन हम बना के चल रहे हैं वो सारा बेकार हो जाएगा। आपको एक क्लास दिख नहीं रही, या फिर मैं मान लेता हूं कि हमारे फोल्डर के अंदर ही कि आपको सही से अरेंज फोल्डर नहीं है, एक क्लास दिख रही है, एक नहीं दिख रही, तीसरी दिख रही है, या फिर मैंने इशू ऑफ शेयर्स के मान लेते हैं मैंने तीस क्लासेस कराई और मैं तीस के तीस डाल दूं और मैं बोलूं आप पांच दिन में खत्म कर लो, तो नॉट पॉसिबल। मुझे उस क्लास को बहुत मतलब कि एक समरी समरी टाइप का और एक समराइज करके और एक अच्छे से सिस्टमेटिक करके आपके फोल्डर में डालना है, जिसकी वजह से आप इसको इस जो मैं टाइम टेबल बता रहा हूं आप कर पाओगे। अब आगे चलते हैं सर, आगे देखते हैं सर और क्या है सर इसके अंदर। अगर हम बात करें यूनिट नंबर, मैं अगेन कह दूं यूनिट नंबर थ्री जो है ये not four, not four CBCS, CBCS वाला इसको देखे भी ना, उसके लिए बिल्कुल है ही नहीं। ये सिर्फ किसके लिए है? ओनली फॉर एनईपी, चाहे बच्चा प्रोग्राम है चाहे बच्चा ऑनर्स, ठीक है। इसके बाद हम अगर आगे चलें सर तो अगला यूनिट जो हमारा निकल के आता है that is unit number four, four ही है ना, unit number four. Unit number four के अंदर एक है हमारा रिकंस्ट्रक्शन और एक दूसरा है एमलगमेशन, एएमजी कर देता हूं, एमलगमेशन। सर ये दोनों में ही है, सीबीसीएस में भी है, एनईपी में भी है, तो कोई ऐसा बच्चा ना सोचे कि भैया हमारे में, हमारे में नहीं है, हमारे में ऐसा वैसा, सब पे है, कॉमन है चीजें, ऐसा कुछ नहीं कुछ ज्यादा और कुछ कम। ये आपको पूरा करना पड़ेगा। इसके अंदर से ये वाला जो चैप्टर है ना रिकंस्ट्रक्शन, देखो इन दोनों में चॉइस भी आती है, अलग से आता है, उन्नीस नंबर का क्वेश्चन आना है। जैसे अगर मैं बात करूं सर, इसमें से मिला के पूरे से एक उन्नीस नंबर का आएगा एनईपी में, और अगर सीबीसीएस है तो इसमें से मिला के एक पंद्रह नंबर का आएगा, और अगर बात करें तो सीबीसीएस है तो इसमें से दस नंबर और पंद्रह, पच्चीस नंबर का ऐसे आएगा। सीबीसीएस है तो इसमें से कितने नंबर का आएगा साहब? पच्चीस नंबर का सवाल आएगा। अगर आपका एनईपी है तो इसमें से सिर्फ और सिर्फ उन्नीस नंबर का आएगा, डिपेंड करता है फाइनल आ जाए, कैश फ्लो आ जाए, रेशियो आ जाए। अगर एनईपी है तो इसमें से पच्चीस नंबर का सवाल आ जाएगा, ठीक है, सीबीसीएस वालों के लिए है नहीं। और ये पूरा उन्नीस और पंद्रह नंबर के हिसाब से, अगर सीबीसीएस का बच्चा है तो पंद्रह नंबर का क्वेश्चन बनता है, एनईपी का है तो उन्नीस नंबर का क्वेश्चन बनता है। एक क्वेश्चन ये, एक क्वेश्चन ये, दोनों और में रहेंगे हमारे। अगर देखा जाए तो सर इसके अंदर से आपका ये आसान है, ये आप आराम से दो से तीन दिन के अंदर आराम से निपटा सकते हो, और इसके अंदर आपको लग जाएंगे पांच से सात दिन लग सकते हैं इसमें।
मैं बोलूँगा ये जो एमलगमेशन है वो कहीं ना कहीं शेयर कैपिटल से भी ज्यादा समय लेगा आपका। और इसके अंदर बहुत सारे ऐसे वर्ड्स जो होते हैं वो ट्विस्ट कर दिया जाता है जिससे बहुत सारी मीनिंग चेंज हो जाती है। तो ये हमारा यूनिट नंबर फोर है। अब अगर मैं यूनिट नंबर फाइव की बात करूँ तो यहाँ यूनिट नंबर फाइव, जो मैं ये यूनिट नंबर फाइव लिख रहा हूँ ये सिर्फ एनईपी वालों के लिए लिख रहा हूँ मैं। तो यूनिट नंबर फाइव में एक चैप्टर है, दैट इज चैप्टर कह लो corporate financial finance reporting, corporate financial reporting के नाम से। इसके अंदर काफी सारे चैप्टर हैं। That is number one segment reporting. ये सेगमेंट रिपोर्टिंग जो है ये एएस है हमारा, एएस सत्रह है। और इसके बाद और क्या है सर, एनुअल रिपोर्ट है। और क्या है सर, और इसके अंदर आपका बोर्ड मीटिंग है। और क्या है सर, इसके अंदर आपका एक्सबीआरएल रिपोर्टिंग है। इसके अंदर क्या है, ट्रिपल बॉटम लाइन है। इसके अंदर क्या है, सीएसआर है, कॉर्पोरेट गवर्नेंस है। तो अल्टीमेटली मेरे से पूछो सर ये क्या है, तो मैं बोलूँगा पूरा थ्योरी का चैप्टर है ये। बच्चे इसको बहुत लाइट लेके चलते हैं, लेकिन पास होना करवाने में ये बहुत बड़ा एक तरीके से मान के चलो कैप्सूल का काम करने वाला है ये पास होने के लिए, क्योंकि इसमें से भी उन्नीस नंबर का पेपर बनेगा आपका। तो ये पास होने के लिए थ्योरी है और वही थ्योरी रिपीट होंगे। और ज्यादा ऐसा नहीं है कि इतने सारे चैप्टर है तो बहुत इतनी मोटी हो जाएगी थ्योरी की। अगर इसके थ्योरी की मैं बात करूँ, सारी थ्योरी अगर मैं गिन लूँ तो पंद्रह क्वेश्चन बनेंगे बस टोटल, दस से पंद्रह मैक्सिमम से मैक्सिमम थ्योरी के, और चार दस दस पेज के भी नहीं, एक एक पेज के बनेंगे। जैसे मैंने दो चार नाम तो गिनवा दिया, एक्स बी आर एल क्या है क्वेश्चन आएगा एग्जाम में, एनुअल रिपोर्ट क्या होता है क्वेश्चन आएगा एग्जाम, कॉर्पोरेट सी एस आर क्या है, सी एस आर के ऊपर क्वेश्चन आएगा एग्जाम में, ट्रिपल बॉटम लाइन क्या है इस पे भी क्वेश्चन आएगा एग्जाम में, और घुमा फिरा के वही आएँगे पेपर में, ठीक है। अब बात करते हैं सर यूनिट नंबर फाइव। ये यूनिट नंबर फाइव जो है ना वो सिर्फ और सिर्फ किसके लिए, सीबीसीएस वालों के लिए। और सीबीसीएस वाले बच्चों के लिए ये होल्डिंग है। होल्डिंग ये काफी टफ चैप्टर माना जाता है जनरली देखा जाए तो। ये अगर मैं बात करूँ टफ चैप्टर में एनईपी वालों के बच्चों के लिए तो उनके लिए टफ चैप्टर बचता है एमलगमेशन। अगर सीबीसीएस वाले बच्चों के लिए देखा जाए तो उनके लिए बनता है होल्डिंग, क्योंकि होल्डिंग से कम टफ बनता है एमलगमेशन। तो इसके हिसाब से देखा जाए तो इसके अंदर भी आपको पाँच दिन भी कम पड़ जाएँगे लास्ट में। तो हमारी स्ट्रेटेजी क्या होना चाहिए सर, हम पढ़ना कैसे चालू करें ये भी बता दो कि कौन से चैप्टर हमें पहले पिक करना चाहिए ताकि हम आसानी से फंसे नहीं। अब मैं बोल दूं कि भैया पहले होल्डिंग चैप्टर उठा लो सीबीसीएस वालों को, तो वैसे उसका पेपर निकल जाना है पढ़ते पढ़ते ही, कुछ भी नहीं होगा। अगर मैं बोल दूं एनईपी वालों को एमलगमेशन जल्दी से जल्दी आप स्टार्ट कर दो, पहले आपका सारा का सारा पेपर खत्म हो जाना है, पढ़ नहीं पाओगे, कुछ भी नहीं कर पाओगे।
तो यहाँ पे सिलेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, नंबर वन पे ये करना है, और कनेक्शन जो एक दूसरे का चैप्टर का एक साथ है उसको आपको कोऑर्डिनेट करके चलना पड़ेगा। तो आपको नंबर वन जिसका, अब मैं दोनों बातें कह रहा हूं, यहाँ पे कुछ ऐसे बच्चे हैं जिनका ट्वेल्थ के अंदर अकाउंट्स अच्छा था और एक कुछ ऐसे बच्चे हैं जिसका ट्वेल्थ के अकाउंट अंदर अकाउंट्स बेकार था। जिस बच्चे का ट्वेल्थ के अंदर अकाउंट्स बेकार था वो इस स्थिति में आ चुके होंगे इस टाइम पे कि भैया पास हो जाएं, और जिसका ट्वेल्थ के अकाउंट अंदर अकाउंट अच्छा, अच्छा था वो इस स्थिति में है कि पास तो हो जाएंगे, अच्छे नंबर आ जाए, कैसे आएंगे। तो अगर मैं बात करूं जिसके ट्वेल्थ के अंदर अकाउंट्स अच्छा था तो वो नंबर वन पे, मैं ट्वेल्थ वालों की बात कर रहा हूं जिसका, वो नंबर वन पे ये करेंगे, नंबर टू पे ये करेंगे, नंबर थ्री पे ये करेंगे, नंबर फोर पे ये करेंगे, जल्दी से जल्दी निपटाएंगे, नंबर फाइव नंबर सिक्स ये सीक्वेंस में लेके चलेंगे जिनका ट्वेल्थ के अंदर अकाउंट्स अच्छा था। अब कुछ बच्चों को कैसे पता चले कि भैया हमारा ट्वेल्थ के अंदर अकाउंट्स अच्छा था, तो सिंपल सी बात है, आपके रिपोर्ट कार्ड पे मत जाना कितने मार्क्स आए थे, आप खुद इवेल्युएट कर लो कि वहां पे आपको जो दूसरी बुक थी आपकी कंपनी वाले, उसके अंदर आपको दिक्कत आती थी या नहीं आती थी। ट्वेल्थ के अंदर अकाउंट्स अच्छा होने से मतलब ये नहीं है कि पार्टनरशिप बहुत अच्छा आता था, वहां पे सिर्फ यही मतलब है कि आपको शेयर कैपिटल वाला चैप्टर अच्छा आता था बस, क्योंकि यहाँ पे रोल ही उसी का ही है। तो ये इस बात से आप अपने आप को इवेल्युएट करोगे। अगर बोलता है कोई बच्चा यार ट्वेल्थ के अंदर मेरे को ना शेयर कैपिटल नहीं आता था, बाकी सारे चैप्टर अच्छे से मैंने कर लिए थे, शेयर कैपिटल में फोर फीचर प्रोराटा वगैरह ये सब समझ में ही नहीं आता था मेरे को, ना आएगा लगता है ऐसा कभी, तो भैया वो तो इनको छेड़े ना पहले, नहीं तो उसका इसमें समय बर्बाद हो जाएगा काफी ज्यादा। जिनका ट्वेल्थ में अकाउंट्स अच्छा था ये ले, इसके बाद क्या उठा ले सर, वो फाइनल अकाउंट उठा सकते हैं तो उठाए, नहीं तो सीएफएस उठा ले, बाकी मैं फाइनल अकाउंट करवा रहा हूं, फिर रेशो कर ले, सीएफएस रेशो एग्जैक्ट ट्वेल्थ वाले कुछ एडवांस है, ठीक है ना। उसके बाद कौन सा चैप्टर उठाना चाहिए सर, उसके बाद आप चैप्टर उठाना चाहिए आपको सर वैल्यूएशन ऑफ गुडविल उठा लो, उसके बाद आप रिकंस्ट्रक्शन उठा लो, रिकंस्ट्रक्शन के बाद फिर आप उठाओ एमेलगमेशन, और फिर एमेलगमेशन के बाद उठाओ आप वैल्यूएशन ऑफ शेयर। मैं बोलता जा रहा हूं, नंबरिंग नहीं लिख रहा, मैं बोलता जा रहा हूं, जब वीडियो आप देखोगे बाद में भी देख लेना, आ जाएगा आपके पास, आप उसको अच्छे से लिख लेना, ये ये मैं बोल रहा हूं, ठीक है ना। उसके बाद जैसे ही ये वाला पार्ट खत्म होता है हमें किस पे आ जाना चाहिए सर, ये थ्योरी वाले पार्ट को निपटाना चाहिए। धीरे धीरे जितना पार्ट हम पढ़ सकते हैं वो थ्योरी वाले पार्ट को निकला निपटाएंगे, और अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को एक ही दिन में खत्म करने की कोशिश करना सारा का सारा। ए एस ट्वेंटी आपका एक दिन में हो जाएगा, ज्यादा ऐसा नहीं है, हो जाएगा आराम से ए एस ट्वेंटी। तो ये तो हो गई उन बच्चों की बात जिनके ट्वेल्थ के अंदर अकाउंट्स का बेस अच्छा था, यानी कंपनी का बेस अच्छा था। अब उन बच्चों की बात करेंगे जिनका अकाउंट्स के अंदर बेस स्ट्रांग नहीं था, तो वो चाह रहे हैं कि सर कुछ ऐसा बताएं जिसकी वजह से हम एटलीस्ट कम से कम तो पास तो हो जाएं, हमारे अच्छे नंबर तो अभी नहीं सोच रहे हैं, लेकिन हाँ पास हो जाएं। इस चैप्टर में इतने सारे टॉपिक्स हैं, अगर आप सिंपल सिंपल चैप्टर भी गिन लेते हो तो नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह बीस बीस चैप्टर तो पहुंच ही जाते हैं, तो उसको तो चैप्टर को अभी गिनना नहीं है फिलहाल हमें। तो अब उनके लिए मैं क्या बोलूं, जिन बच्चों का ट्वेल्थ में अकाउंट्स बहुत बैड था तो सर इन चैप्टरों को मत छूइए पहले। आप सबसे पहले एक तो ये उठाइए कैश फ्लो, फिर उठाइए आप।
रेशो, और फिर उठाइए आप फाइनल अकाउंट। इसका बहुत ज्यादा टेक्निकल पॉइंट से लेना देना नहीं है। रेशो के अंदर आपको फॉर्मूलेज और थोड़े से कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, कर लोगे। कैश फ्लो के अंदर फॉर्मेट और एक दो एडजस्टमेंट कैसे घूमता है कर लोगे। फाइनल अकाउंट के अंदर भी फॉर्मेट तो कर लोगे। तो मैं इसलिए बोल रहा हूं इसको पिक करने के लिए क्योंकि इसमें फॉर्मेटिंग का काम है। तो आपको सबसे पहले नंबर वन पे ये वाला लेना है, नंबर टू पे ये लेना है, नंबर थ्री पे फाइनल अकाउंट ले लेना। उसके बाद वो बच्चा कर ले नंबर चार पे वैल्यूएशन ऑफ गुडविल और नंबर पांच पे करे वो बच्चा दैट इज, इसको छोड़ देते हैं। अब जाके बच्चा किसको उठाए सर, ये शेयर कैपिटल। और शेयर कैपिटल भी जितना आप कर सकते हो उतना करिए शेयर कैपिटल। शेयर कैपिटल ऐसा नहीं कह रहा कि बिल्कुल प्रो, प्रोराटा और फोरफीचर आपको आएगा तभी मानना। अगर वहां री इशू तक भी पहुंच गए और फोरफीचर में क्वेश्चन गलत भी हो रहे हैं तो मान लो कि आपको ठीक ठाक आ गया है ये वाला, आप इतना आगे नहीं बढ़ना, इसको छोड़ के फिर आप इसके ऊपर ज्यादा मेहनत करो। बायबैक, बोनस और रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर, ये तीनों को करना पड़ेगा, ये बाद में है, इसके बाद का। जैसे ही ये वाला पार्ट खत्म हो जाता है आपको फिर ये रिकंस्ट्रक्शन खत्म कर लेना चाहिए। हाँ, रिकंस्ट्रक्शन, रिकंस्ट्रक्शन बहुत आसान चैप्टर है। अब रिकंस्ट्रक्शन जैसे ही खत्म होगा तो इतने में तो आप पास हो ही पाओगे और थ्योरी वाला पार्ट आपको करना है, तो ये हिसाब किताब रहेगा। और जो सीबीसीएस वाले बच्चे हैं वो होल्डिंग सबसे लास्ट में पिक करें, होल्डिंग चैप्टर को सबसे लास्ट में पिक करें, और एनईपी वाले एमलगमेशन को सबसे लास्ट में पिक करें, उनके लिए यही रहेगा। तो इस तरीके से आप अगर करते हो तो अगर आप अब टाइम अगर गिनते हो तो देखो इसमें कितने दिन हो गए, आप गिन के चलो, देखो पांच छह दो आठ, पांच छह दो आठ दो दस, दस दिन तो यही ले गए आपके, और मान के चलो आपके दो से तीन दिन ये और दो दिन ये, पांच दिन ये ले गए आपके, पंद्रह दिन हो गए। सर इसके अंदर मान लो एक एक तीन दिन ये ले गए, पंद्रह और तीन अठारह दिन हो गए। इसमें मान लो आपके तीन दिन, इसमें मान लो अठारह और तीन इक्कीस दिन हो गए, पांच दिन इसमें मान लो कितने हो गए छब्बीस दिन, और इसमें भी आप दो तीन दिन लोगे तो मान के चलो आपका तो तीस दिन तो ऐसे एग्जैक्ट है जब आप बिल्कुल जैसे आ, आप समझ के चलो आपका पूरा फोकस स्टडी के ऊपर है और सीधा सीधा चलना है, तब जाके आपके तीस दिन के अंदर पूरे अच्छे से कर पाओगे। और जिन बच्चों ने कर लिया है वो बच्चा रिवीजन में लग जाए, उसके लिए जिस बच्चे ने ये सारी चीजें पहले से कर ली है और इनमें से भी कुछ चैप्टर कर लिया है, तो जो मैंने टाइम यहाँ पे लिखा है उस टाइम को हाफ करके रिवीजन करे उतने टाइम में वो। जैसे मैंने यहाँ पांच दिन लिखा है तो अब ऐसा नहीं कि पांच दिन बोला था पांच दिन में करूंगा मैं इसे, नहीं, आप इसको एक दिन में भी निपटा सकते हो क्योंकि आपने पढ़ लिया है, बस बड़े बड़े क्वेश्चन सीधा पिकअप करने और उसको कर लेना है, वो सिनेरियो लेके चलना है। तो जो बच्चा रिवीजन मोड पे होगा, अब मैं सभी बच्चों को कहूंगा कठिनाई तो है, लेकिन जो बच्चा रिवीजन मोड पे है तो क्विकली रिवीजन पे करें, और जो बच्चा पढ़ रहे हैं वो करें। अब रही बात सर सिलेबस का कैसे करोगे सर, फोल्डर में कैसे डालोगे, वो भी बता दूं। मैं हर किसी का फोल्डर, आज डे क्या है?
थर्सडे है, कल फ्राइडे है, सैटरडे जब हम क्लास में मिलेंगे या संडे मैक्सिमम टाइम ले रहा हूं, आप सभी के फोल्डर्स अपडेट हो जाएंगे और उसके अंदर जैसे मैंने लास्ट क्लास में भी दिखाया था स्टार भी लग जाएंगे, फोल्डर्स भी अपडेट हो गए और उसके अंदर क्या हो गया, स्टार भी लग गए। सर फोल्डर्स में कौन कौन से चैप्टर आप अपडेट करोगे? मैं पूरा सिलेबस अपडेट कर दूंगा, पूरा सिलेबस सही से सिस्टमेटिक बना के पूरा सिलेबस अपडेट कर दूंगा। तो सर जब आप पूरा सिलेबस अच्छे से अपडेट कर दोगे तो फिर क्लास नहीं लोगे, क्लासेस चलती रहेंगी। मैंने बोला फाइनल अकाउंट करेंगे, सारी क्लासेस चलती रहेगी और अपडेट भी कर दूंगा। जिन बच्चों के पास एक्स्ट्रा टाइम है, बहुत बच्चे बोलते हैं सर हमारे पास एक्स्ट्रा टाइम है तो कुछ करने के लिए चैप्टर दे दो, तो उसके अकॉर्डिंग मैं सारा का सारा उसको मैनेज कर, ठीक है। पढ़ना कैसे है सर? आपको बहुत सिंपल सी बात है, आपको सबसे पहले आपके पास बुक होना चाहिए। आप ना पाँच छह सौ रुपए का मोह माया मत देखना, बुक होना चाहिए और एक आपके पास टेन ईयर होना चाहिए। अगर मैं बोलूं कि भैया आप बुक और टेन ईयर खरीद लोगे तो आपका बेड़ा पार हो जाएगा, तो ये मैं ऐसा नहीं बोल रहा आपको। प्रैक्टिस करना है इससे, इस टाइप के क्वेश्चंस आएंगे एग्जाम में से, ऐसा मत समझना कि इसी में से पूरा पेपर उठ के आएगा, ठीक है ना। और ऐसा कोई भी बुक नहीं बना जिसमें से प्रैक्टिकल सब्जेक्ट का एज इट इज पेपर आ जाए। हाँ कुछ क्वेश्चंस आ सकते हैं, किस्मत अच्छी रही तो, लेकिन हाँ टॉपिक्स इसमें से उठ के आएंगे। बहुत सारे बच्चे को होते हैं सर मैंने बुक भी देखा, टेन ईयर भी देखा, लेकिन उसमें से बहुत कम पेपर आया, तो ऐसा बिल्कुल भी आप प्रेडिक्शन मत करना कि पेपर, हाँ अगर आपने जेन्युइनली प्रैक्टिस किया है, जेन्युइनली सारी चीज किया है तो आप कर लोगे। आपके पास यू नीड हार्ड कॉपी आपको चाहिए, बुक में टिक करोगे, उसमें थ्योरी भी लिखी होती है भाई, कहीं ऐसा नहीं है कि थ्योरी नहीं आएगा, थ्योरी पे भी नजर मारना है। टेन ईयर करोगे तो टेन ईयर से आपको पास पेपर का ट्रेंड पता चलेगा कि अच्छा ये ये क्वेश्चन इतने नंबर के आते हैं। और आपके अगर आप एक बार एग्जामिनर के टेस्ट को पकड़ोगे तो फिर आप उसके क्वेश्चन पेपर को थोड़ा अंडरस्टैंड कर पाओगे कि एग्जामिनर इस टाइप का क्वेश्चन पूछ रहा है, इसके लिए सिर्फ आपको टेन ईयर खरीदने के लिए बोला जाता है। बाकी देखोगे तो बुक भी बहुत आपका एक तरीके से देखोगे तो बहुत मोटाई में बुक है और टेन ईयर भी काफी मोटी है, तो आपको उसके ऊपर नहीं जाना है कि यार बुक इतनी मोटी है। काफी बच्चों का ऐसा होता है यार बुक तो खत्म नहीं होगी तो टेन ईयर लेके क्या करें, छोड़ हटा। और काफी बच्चे सोचते हैं यार टेन ईयर भी इतनी मोटी है, बुक भी इतनी मोटी है, टेन ईयर से ही कर लेते हैं, बुक छोड़ दे हटा। वो गलती मत करना। टेन ईयर आप पूरा वैसे भी नहीं करोगे, टेन ईयर से सिर्फ आप एग्जामिनर का एक ऑब्जर्वेशन लोगे कि भाई एग्जामिनर क्या चाह रहा है। टेन ईयर बच्चे पूछते हैं तो टेन ईयर सिंपल सा बताया, शिवदास का लेना है आपने। और शिवदास का मैं जिस बच्चों को नहीं मिल पा रहा, देखो नियर बाय शॉप से लोगे मैं सबसे अच्छा ऑप्शन बताऊंगा, वहीं से लो आप। और जिस बच्चे को नहीं मिल पा रहा मैं उसके लिए कर देता हूँ, क्या नाम है, जिनको कुरियर मंगवाना है सेम डे पे कुरियर आ जाता है, अगर आसपास दिल्ली एनसीआर में आसपास दुकान नहीं है तो उसके लिए बता देता हूँ।
नंबर है seven zero triple one four seven six three zero, four seven six three zero, ये हो गया। इसके अंदर आपको कॉल करना है सुबह दस से लेके शाम को छह बजे तक, और उनको ऑर्डर लिखवा देना या उनके वेबसाइट पे जाके विजिट करके शिवदास डॉट इन पे जाके आप कर सकते हो। ये सारा का सारा यहाँ पे सिनेरियो ये बना रहता है, ठीक है ना। तो मेरा यही ओपिनियन था। आज की जो सेकंड क्लास थी सर, सेकंड क्लास वाली ये पूरा रिकॉर्डेड है, ये मैं अभी नोट्स अपडेट कर रहा हूँ। और जो बच्चे, काफी सारे ऐसे बच्चे जो नहीं भी पढ़ रहे अपने फ्रेंड्स को बता सकते हैं कि भाई अब पढ़ ले, नहीं तो बाद में तो दिक्कत होगी होगी, क्योंकि छठे सेमेस्टर में आपके जीएसटी भी है, छठे सेमेस्टर में प्रैक्टिकल सब्जेक्ट भी है, और इस हिसाब से रहेगा। तो वो चीजें पढ़ ले और उसके हिसाब से फिर करेगा तो ज्यादा बेहतर रहेगा, नहीं तो फिर दिक्कत हो जाएगा। जिस बच्चे को कोर्स खरीदना, मैं यूट्यूब पे भी हालांकि ये वीडियो डालता हूँ, डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन में जाके कांटेक्ट कर सकते हो, वो कोर्स का प्राइस बता देंगे, कोर्स में जैसा भी रहता है जो बेस्ट से बेस्ट बन पड़ेगा उन बच्चों के लिए कर दिया जाएगा, ठीक है ना। तो वो आप स्टार्ट कर दीजिए, नहीं तो देखो बाद में फिर आप दो चार सौ पाँच सौ हजार रुपए, क्योंकि जब ई आर आ जाती है ना पेपर में और यह बच्चा पेपर नहीं दे पाता। अभी मैं सिंपल सी बात करूँ, बहुत सारे बच्चे लाइव है, अगर मैं छठे सेमेस्टर को बोलूँ ना पाँच हजार रुपये लगेंगे ये पेपर क्लियर हो जाएगा, वो झट से दे देंगे, एक बार भी नहीं सोचेंगे कि सर आप पाँच हजार रुपये लगेंगे पेपर क्लियर हो जाएंगे। मैं बोल, मैं सिंपल सा एक वर्ड बोल रहा हूँ कि मेरा मान लेते हैं कि मैंने बोला, ऐसा सोचना नहीं कि मेरी जान पहचान का है, पाँच हजार रुपये दो और आपको पेपर नहीं देना, आप पास हो जाओगे, आपके लग के आ जाएंगे, आप फटाफट दे दोगे पाँच हजार। उस टाइम पे आपको पाँच हजार लगेगा, यार कोई दिक्कत नहीं, दे देते हैं। लेकिन वही चीज मैं कह रहा हूं कि पाँच सौ हजार रुपए लगा के पढ़ लो, तब आप पास हो जाओगे, फिर आप वहां पे खर्च करने से पीछे हट जाओगे, जो कि आपके लिए सबसे बड़ा ड्रॉबैक है। तो इस चीज का आप ध्यान रखना। तो उसके हिसाब से सर सीबीसीएस की बुक वैल्यूएशन गुडविल और बाकी दो चैप्टर भी है। नहीं, अभी मैंने बताया कि सीबीसीएस में अगर मैं सिलेबस बताऊं तो भैया सीबीसीएस में एक तो ये वाला यूनिट है ही नहीं, ठीक है, पहली बात, और एक ये वाला यूनिट नहीं है, ये दोनों तो वो अपने दिमाग से निकाल दे। सीबीसीएस वाले बच्चे इन सभी को पढ़ना है और साथ के साथ ये और एक एक्स्ट्रा होल्डिंग वाला पार्ट भी पढ़ना है, ठीक है। इस बात का आपको सिंपल सा ध्यान रखना है। तो बाकी जो कॉर्पोरेट वाली क्लास आज वाली होनी है वो मैं अभी अपडेट कर देता हूं और आप अपना स्टडी स्टार्ट कर दो, बिल्कुल भी टाइम वेस्ट मत करो। वीडियो जरूर लंबी है लेकिन करना तो पड़ेगा अब आपको सारी चीजें।